हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के आज हम 200 हलवा प्रश्न करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि मैं पूरे मंथ से मध्य प्रदेश का डेली करंट अफेयर्स करा रही हूँ। साथ में आपको मैं 8 से 10 प्रश्न रोज हलवा प्रश्न कराती हूँ मध्य प्रदेश स्पेशल के। बहुत ही शानदार ये प्रश्न होते हैं। आज उन सभी प्रश्नों को हम एक साथ पढ़ने वाले हैं। इसकी आप पीडीएफ भी दस रुपये में परचेस कर सकते हैं। साथ में अगर आप मध्य प्रदेश का जनवरी का करंट अफेयर्स लेना चाहते हैं पूरे वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का, लगभग एक हज़ार फैक्ट हैं इसमें, करंट हैं, साथ में करंट से अपडेटेड बहुत सारे प्रश्न उससे जुड़े हुए, तो इसकी पीडीएफ भी आप पच्चीस रुपये में परचेस कर सकते हैं अगर आप पूरे मंथ का जनवरी का करंट लेना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हलवा प्रश्न। बहुत ही शानदार ये प्रश्न है, जो याद हो उसको रिवीजन कर लीजिएगा, जो नहीं है उसको नोट डाउन कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, ग्वालियर के किले का निर्माण किसने किया था? ग्वालियर के किले का निर्माण सूरज सेन ने किया था। तोमर वंश की स्थापना किसने की थी? तोमर वंश की स्थापना वीर सिंह देव ने की थी। तोमर वंश की स्थापना वीर सिंह देव ने की थी और कहाँ पर की थी? ग्वालियर में तोमर वंश की स्थापना हुई। मान सिंह ने ग्वालियर में सास बहू का मंदिर और गुजरी महल बनवाया था। ग्वालियर में सास बहू का मंदिर और गुजरी महल किसने बनवाया था? तो मान सिंह ने बनवाया था। परमार वंश की स्थापना किसने की? परमार वंश की स्थापना उपेंद्र कृष्ण राज ने की थी। परमार वंश की स्थापना मध्य प्रदेश में किसने की थी? उपेंद्र कृष्ण कृष्णराज ने की थी। मालवा क्षेत्र में इनका शासन था। चंदेल वंश का संस्थापक कौन था? चंदेल वंश का संस्थापक था नन्नुक। कौन था चंदेल वंश का संस्थापक? नन्नुक था। चंदेल जो थे वो प्रारंभ में जहाँ से आए थे, वो प्रारंभ में जो प्रतिहार शासक थे उनके सामंत थे। मध्य प्रदेश का सबसे प्रथम समाचार अखबार ग्वालियर था जो 1840 में प्रकाशित हुआ। अब हमारा ये अगले दिन का चलते चलते हलवा प्रश्न आ गए हैं। सबसे ज़्यादा ग्राम पंचायत मध्य प्रदेश में कहाँ है? सागर, भोपाल, नीमच या विदिशा? तो सबसे ज़्यादा ग्राम पंचायत हैं मध्य प्रदेश के सागर जिले में। मध्य प्रदेश में कितने ग्राम न्यायालय हैं? मध्य प्रदेश में नवासी ग्राम न्यायालय हैं। मध्य प्रदेश मत्स्य पालन अधिनियम कब आया था? मध्य प्रदेश मत्स्य पालन अधिनियम 1948 में आया था। अगला देखते हैं अब ये तीन जनवरी का हलवा प्रश्न है। भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ पे खोला गया? भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक भोपाल में खोला गया है। साउथ एशिया की पहली क्रिएटिव सिटी कौन बन गई है? साउथ एशिया की पहली क्रिएटिव सिटी ग्वालियर को बनाया जाएगा। अभी बनी नहीं है, इस पर प्रस्ताव हो गया है, घोषणा हो गई है, ग्वालियर में बनाया जाएगा। फ्रेंड्स, डेली करंट अफेयर्स के साथ जो स्पेशल मैं MPGK के क्वेश्चन लाती हूँ उनका ये कलेक्शन है। करंट अफेयर्स का मैराथन एक दो दिन में लेके आऊँगी, जितना भी पूरा एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक रहा, इकतीस एक से इकतीस जनवरी की पीडीएफ आप परचेज कर सकते हैं।
सौर ऊर्जा से चलने वाला मध्य प्रदेश का पहला वैक्सीन सेंटर कहाँ पर बना है? तो ऐसा वैक्सीन सेंटर जो कि पूरी तरह सौर ऊर्जा से चलता है वो ग्वालियर में बना है। ग्वालियर में दिव्यांग केंद्र भी स्थापित किया गया है, दिव्यांग खेल केंद्र। आपसे पूछेंगे दिव्यांग खेल केंद्र कहाँ स्थापित हुआ है? ग्वालियर में। मुरैना में डीआरडीओ की नवीन औद्योगिक अनुसंधान प्रयोगशाला खोली गई है। भारत का पहला ग्रामीण ऑक्सीजन सिलेंडर बैंक कहाँ पर बना है? ग्रामीण ऑक्सीजन सिलेंडर बैंक उज्जैन में बना है। उज्जैन का विक्रम विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश का पहला ग्रीन विश्वविद्यालय बना। उज्जैन का विक्रम विश्वविद्यालय पहला ग्रीन विश्वविद्यालय बना है। कवि प्रदीप सम्मान की स्थापना कब हुई? 2012 में। इकबाल सम्मान की स्थापना कब हुई? 1986 में। तानसेन सम्मान की स्थापना कब हुई? 1980 में। लता मंगेशकर सम्मान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौरासी में। तुलसी सम्मान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरासी में। कबीर सम्मान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छियासी में। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2018 से दिया जाने लगा है। भारत रत्न पुरस्कार शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ चौवन से। ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ से। सरस्वती सम्मान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्यानवे से। अगला है होशंगाबाद सिक्योरिटी पेपर मिल का उद्घाटन किसने किया था? मोरारजी देसाई ने किया था। धार भोजशाला की बांग देवी की प्रतिमा अब लंदन संग्रहालय में सुरक्षित है। ये बांग देवी की प्रतिमा है और ये अभी कहाँ पर है? लंदन संग्रहालय में सुरक्षित है। ब्रह्म राक्षस गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना है। ब्रह्म राक्षस किसकी रचना है? गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना है। अलीराजपुर रियासत कब बनी थी? अलीराजपुर रियासत चौदह सौ सैंतीस में बनी थी। अहिराई नृत्य कहाँ का है? किस क्षेत्र का है अहिराई नृत्य? अहिराई नृत्य बघेलखंड का है। धनुषधारी मंदिर कहाँ पर है? धनुषधारी मंदिर छतरपुर में है। बलदाऊ का मेला कहाँ पे लगता है? बलदाऊ का मेला पन्ना में लगता है। चिड़ीखो झील कहाँ पर है? चिड़ीखो झील नरसिंहगढ़ में है। विराटेश्वर मंदिर कहाँ पर है? विराटेश्वर मंदिर सुहागपुर में है। छिंदवाड़ा में गर्म पानी का स्रोत अनहोनी है। मध्य प्रदेश में माधवगढ़ का किला कहाँ पर है? सतना में है। आगर मालवा में कछाल नदी बहती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कछाल नदी कहाँ पर बहती है, ये ये पूछ सकते हैं आपसे कि आगर मालवा में कौन सी नदी बहती है? कछाल नदी बहती है। मधाई टूरिस्ट प्लेस कहाँ पर है? सदाई राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में है। छिंदवाड़ा जिले में देवगढ़ का किला किसने बनाया था? राजा जटावा ने। बीवी की मस्जिद कहाँ पर है? बुरहानपुर में है बीवी की मस्जिद। फ्रेंड्स, ये आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन मेरी इंस्टाग्राम आईडी, आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप Telegram group की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, Whatsup group की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, akanksha sharma या अक्स नाइन्टी पॉइंट जीरो के नाम से। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अपना नंबर हाई लिखकर सेव it करके मेरे पास सेव करा दीजिएगा इस नंबर पर, इससे आपको मेरे स्टेटस शो हो सकेंगे। यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके याद हो जाएंगे। बीबी की मस्जिद कहाँ पर है? मुरैना में है। राजा एडवर्ड संग्रहालय कहाँ है? भोपाल में है।
अली, अलीराजपुर किस लोकसभा क्षेत्र में आता है? अलीराजपुर जो कि झाबुआ से अलग होकर बना है, किस क्षेत्र में आता है? ये रतलाम लोकसभा क्षेत्र में आता है। संबलगढ़ का किला कहाँ पर है? संबलगढ़ का किला मुरैना में है। बेनजीर भवन शाहजहां बेगम द्वारा कब बनवाया गया था? भोपाल में बनवाया गया था। ग्वारी घाट कहाँ पर है? जबलपुर में है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी कहाँ पर है? सागर में है। यातायात प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? भोपाल में है। पुलिस वाहन कर्मचारी प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? रीवा में। अपराध अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान है सागर में। फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी सागर में। राष्ट्रीय विधि संस्थान भोपाल में। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान भोपाल में। मानव विकास संस्थान छिंदवाड़ा में। जनजाति अनुसंधान व विकास संस्थान भोपाल में। नवरक्षक एवं प्लाटून कमांडर प्रशिक्षण संस्थान छठवीं वाहिनी जबलपुर में है। प्रदेश का पहला किसान विद्यालय कहाँ पर खोला गया? तो किसान विद्यालय खोला गया है जबलपुर में। प्रदेश का दूसरा विष संग्रहण केंद्र कहाँ खोला गया? शाजापुर के झलारा में। जिले के नागलोक तपकरा में एक करोड़ की लागत से स्नेक पार्क बनाने की स्वीकृति मिल गई है। दुलनीपुर अभिलेख कहाँ पर है? दुलनीपुर अभिलेख सागर में है। इसमें फिरोज शाह तुगलक का उल्लेख है। रतौना पर्व बैगा आदिवासियों का पर्व है। मेघा मेघनाथ पर्व गोंडों के सर्वोच्च देवता की इसमें पूजा की जाती है। भगोरिया किसका है? भगोरिया भील जातियों का पर्व है। मध्य प्रदेश का बावनवा जिला निवाड़ी टीकमगढ़ को अलग करके एक अक्टूबर 2018 को बनाया गया। तुलसी संग्रहालय कहाँ पर है? चित्रकूट में है। वेंकट भवन कहाँ पर है? वेंकट भवन रीवा में स्थित है। ट्रैक्टर प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? बुदनी में है। नौरादेही अभ्यारण्य सागर में था, है और ये प्रदेश का सबसे बड़ा था, लेकिन वर्तमान में नौरादेही और रानी दुर्गावती को मिलाकर एक टाइगर रिजर्व बना दिया गया है सातवां। उसमें क्या है, वो अब मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बन गया है। दमोह में है, उसमें रानी दुर्गावती और नौरादेही को मर्ज कर दिया है, आपस में मिला दिया है। पुरैना औद्योगिक केंद्र कहाँ पर है? पन्ना में है। टीकमगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? टेहरी था। उन्नीस सौ अंठानवे में हरदा को होशंगाबाद जिले से अलग करके बनाया। सोनागिरी के जैन मंदिर कहाँ पर है? दतिया जिले में है। मध्य भारत का सोमनाथ भोजपुर के शिव मंदिर को कहा जाता है। ग्वालियर का गुजरी महल मानसिंह तोमर ने बनवाया। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में है। जहांगीर ने ओरछा के दुर्ग में शरण ली। राजा अमन का महल कहाँ पर है? अजयगढ़ में है। मध्य प्रदेश में सूर्य मंदिर कहाँ पर है? मदखेड़ा में है। धार में कालका देवी का मंदिर किसने बनवाया है? तो परमारों ने। भेड़ाघाट में गौरी शंकर मंदिर किसने बनवाया? होलकरों ने बनवाया। सिंगरौली जिले के पिपरा में कोरंडम प्राप्त हुआ है, ये याद रखिएगा। कोलबेड मीथेन कहाँ पाई जाती है? शहडोल में पाई जाती है। एंथ्रेसाइट कोयला सबसे, कोयले का सबसे अच्छा प्रकार होता है। मध्य प्रदेश में बिटुमिनस प्रकार का कोयला पाया जाता है। मध्य प्रदेश का सुहागपुर सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है।
छतरपुर के अंगोर क्षेत्र में हीरे के भंडारों का पता चला है। गेरू के उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान प्रथम है। बैजू बावरा का जन्म कब हुआ था? बैजू बावरा का जन्म चंदेरी में हुआ था। मध्य प्रदेश में चाय व कॉफ़ी का एकमात्र उत्पादक जिला क्या है? बैतूल है। भगवान विष्णु की एक मीटर ऊंची प्रतिमा कहाँ पर है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में है। अहिल्याबाई पुरातत्व संग्रहालय कहाँ है? महेश्वर में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरासी में। मध्य प्रदेश में live stock and animal husbandry development corporation कब बना है? उन्नीस सौ बयासी में। दुर्गावती अभ्यारण्य कहाँ पे बना है? दमोह में। देवगढ़ का किला कहाँ पर है? छिंदवाड़ा में। मध्य प्रदेश मृदा परीक्षण केंद्र कहाँ है? छतरपुर में। रक्षा गाड़ी कारखाना कहाँ है? जबलपुर में। कृषि विद्या विश्वविद्यालय कहाँ है? जबलपुर और ग्वालियर में। आदिवासी खेलकूद विद्यालय कहाँ है? अलीराजपुर में। अबुल फजल का हत्यारा कौन है? वीर सिंह बुंदेला। कालिदास समारोह कहाँ होता है? उज्जैन में होता है। मध्य प्रदेश का आस्टा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हब बन गया है। मध्य प्रदेश का जो आष्टा शहर है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हब बन गया है। मध्य प्रदेश के लगभग पच्चीस दशमलव एक चार प्रतिशत क्षेत्र पर वन है। मध्य प्रदेश का पहला अपराध मुक्त गांव बैतूल का झिरी बन गया है। मध्य प्रदेश के उत्तर में ज्वार गेहूं का प्रदेश है। मध्य प्रदेश में लगभग छः प्रतिशत बंजर भूमि है। भूतेश्वर मंदिर कहाँ है? सागर में है। अमरकंटक को तीर्थराज कहा गया है। अनूपपुर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला है। जगत गुरु राम भद्राचार्य विकलांग विश्व विश्वविद्यालय कहाँ पर है? चित्रकूट में। सुपारी के खिलौने कहाँ बनते हैं? रीवा में। मध्य प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल कहाँ पर है? रीवा में है। मध्य प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल। रीवा सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला भी जिला है। अगर ये सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला भी है रीवा, याद रखिएगा। अगर सागर और रीवा में रीवा दिया हो तो रीवा आंसर होगा, सागर नहीं होगा, और अगर सागर नहीं दिया हो तो रीवा होगा। एशिया की सबसे मोटी परत का कोयला कहाँ होता है? सिंगरौली में होता है। बागियों का गढ़ किसको कहा जाता है? भिंड या मुरैना को। कटनी को क्या कहा जाता है? मुड़वारा। बुरहानपुर इंदौर संभाग में आता है। इंदौर भोपाल का लिंगानुपात कितना है? 918। इसरो का उपग्रह सम्मेलन केंद्र कहाँ पर है? भोपाल में है। सिरोंज से सिंध नदी का उद्गम होता है। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? भोपाल है। दूरसंचार संग्रहालय कहाँ पर है? भोपाल में। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कृषि फार्म कहाँ पर है? बावई में है। मध्य प्रदेश के राजकीय चिन्ह में सबसे बाहर कितनी आकृतियां हैं? चौबीस। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का कितना है? नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत। टाइगर ऑफ वाटर किसको कहा जाता है? महासीर प्रजाति के राजकीय मछली को। मध्य प्रदेश की राजकीय मछली कौन है? महासीर है। 2011 में इसको मछली राजकीय मछली का दर्जा दिया गया था। मध्य प्रदेश में मैहर बन गया है हमारा पचपनवा जिला, जिसके तहत अब अठारह अंतर्वर्ती जिले मध्य प्रदेश में हो चुके हैं। मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु क्या है? सागर है। पृथ्वी का केंद्र बिंदु क्या है? मंगलनाथ उज्जैन है। और मध्य प्रदेश के पूर्व से पश्चिम में जाने आने में कितना अंतर पता चल जाता है, मतलब कितने घंटे का अंतर होता है, जैसे यहाँ साढ़े पाँच बजे हों तो वहाँ पे पाँच बजे होंगे पूरब में। अगला है, देश की सब दूसरी सबसे बड़ी फिनटेक सिटी कहाँ पर है? इंदौर में। पहली फिनटेक सिटी कहाँ पर बनेगी? मुंबई में, दूसरी इंदौर में। मध्य प्रदेश को इको पर्यटन विकास बोर्ड का गठन कब हुआ? 2005 में। शिवपुरी मुगल राजवंश के राजाओं से संबंधित शिकार स्थान था, मतलब शिवपुरी में मुगल मुगल जो है वो शिकार करने जाते थे। मकड़ाई का किला कहाँ पर है? हरदा जिले में है। दतिया में बनाए गए वीर सिंह महल में सात तल हैं। गढ़ कालिका की पूजा किसने की थी? कालिदास ने। संजय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? सीधी और सिंगरौली में। विजय राघवगढ़ किला कहाँ है? कटनी में है। तुकोजी राव की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ तिरपन में। विष्णु श्रीधर वाकणकर ने भीम बैठिका की खोज कब की? उन्नीस सौ सत्तावन में। कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार 2014 में जीता। वेंकैया नायडू जो हैं भारत के तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। राष्ट्रीय हैंडलूम दिवस कब मनाया जाता है? सात अगस्त को। चौंसठ योगिनी मंदिर जो है वो दसवीं शताब्दी से संबंधित है। कालिदास अकेडमी की स्थापना कब हुई थी? कालिदास अकेडमी की स्थापना 1977 में हुई थी। कब हुई थी? 1977 में कालिदास अकेडमी की स्थापना हुई थी। फ्रेंड्स, आप हमारे एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स की बुकिंग फरवरी, पाँच फरवरी से करा सकते हैं। नोट्स ऑलमोस्ट तैयार हो चुके हैं। पाँच फरवरी से बुकिंग लेना उनकी स्टार्ट हो जाएगी। न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरे प्रीलिम्स के नोट्स हैं। जो जो टॉपिक है, हर टॉपिक को बहुत ईजी लैंग्वेज में कवर किया है, तो आप उसको परचेस कर सकते हैं। अगला है नारायण श्री श्रीधर बेंद्रे कौन थे? प्रसिद्ध चित्रकार थे। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? बारह जून को मनाया जाता है। पंडित सुंदरलाल को तपस्वी की उपाधि झंडा सत्याग्रह के दौरान दी गई थी। 18 जुलाई को पूरे देश में झंडा दिवस का मनाने का निर्णय लिया गया। झंडा सत्याग्रह के दौरान सुभद्रा कुमारी चौहान की गिरफ्तारी पर राजगोपालाचारी ने कहा था, उनका यह वीरतापूर्ण कार्य भारत के प्रत्येक घर में सुना और सराहा जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन एमपीपीएससी पूछती है। कटनी में होम रूल लीग की स्थापना किसने की? नाथूराम मोदी ने। रतलाम में दुर्गा देवी की अध्यक्षता में स्त्री सेवा दल की स्थापना हुई। बैतूल जिले में कोरकू आदिवासी बावरिया कहलाते हैं। जनजातियों का मंदिर क्या कहलाता है? गुड़ी। वीर सिंह देव पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? उप, उपन्यास लेखन में। इसमें एक लाख राशि दी जाती है। गोपाल पुरस्कार पशुपालकों को दिया जाता है। उदयचंद जैन कौन थे? मंडला के शहीद थे। 1938 में भोपाल प्रजामंडल की स्थापना हुई। रीवा का चावल आंदोलन उन्नीस में हुआ। चरण पादुका संहार 14 जनवरी 1931 को हुआ। देवगांव की संधि 1803 में और मंदसौर की संधि 1818 में हुई। रूपनाथ अभिलेख कटनी जिले की बहोरीबंद तहसील में है। कसरावद अभिलेख खरगोन जिले में है। काली तलाई अभिलेख जबलपुर जिले में है। स्तूप में जो अस्थि रखने का स्थान होता है वो हर्मिका कहलाता है। देउर कोठार स्तूप रीवा में है। तुमेन का स्तूप अशोकनगर में है। सतना सतधारा सुनारी व अंधेर का स्तूप रायसेन में है। सांची अभिलेख जो है वो 131 से 450 गुप्त संवत ईस्वी के हैं। तुंडीकर का नया नाम क्या है? दमोह है। त्रिपुरा का नया, त्रिपुरी का नया नाम जबलपुर है। दर्शाण का नया नाम विदिशा है।
अनूप का नया नाम निमाड़ है। वत्स का नया नाम ग्वालियर है। चेदी का नाम खजुराहो है। अनलपुर का नया नाम शिवपुरी है। विराटपुरी का नया नाम सुहागपुर है। मध्य प्रदेश में गिद्ध प्रजनन केंद्र कहाँ है? भोपाल के करेमा में। सहरिया सामुदायिक रेडियो केंद्र कहाँ है? श्योपुर में। विश्व जनजाति दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है। उज्जैन में कालिदास समारोह उन्नीस सौ अट्ठावन से आयोजित हो रहा है। उज्जैन में कालिदास अकेडमी की स्थापना 1978 में हुई। मध्य प्रदेश खनिज विकास की निगम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई। मध्य प्रदेश का रेणुकूट अमरकंटक को कहा जाता है। मध्य प्रदेश में 30 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं और मध्य प्रदेश में वन विकास निगम की स्थापना 24 जुलाई 1975 को हुई। मध्य प्रदेश वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1974 में पारित हुआ। सामाजिक वानिकी योजना 1976 में आई। पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनी। वनों का राष्ट्रीयकरण 1970 में किया गया और सबसे पहले तेंदूपत्ते का राष्ट्रीयकरण किया गया। Friends, daily Madhya Pradesh current affairs से चैनल पर जरूर जुड़े रहिएगा। अब फरवरी का स्टार्ट कर दिया है मैंने आज रात से और आज आपको दो फरवरी का करंट अफेयर मिलेगा और उनके साथ साथ इसी प्रकार के क्वेश्चन आप रोज के रोज पढ़ते जाएंगे तो वो आप लोगों के लिए बेटर रहेगा। संत रविदास स्मारक सागर में है। अहिल्याबाई स्मारक ग्वालियर में प्रस्तावित है।
संकट में हमेशा
हिम्मत खां बहादुर खां का स्मारक सीहोर में है। टीटी स्टेडियम में भोपाल में खेल संग्रहालय है। दतिया रियासत का प्रथम शासक भगवान राव बुंदेला है। पन्ना रियासत की स्थापना छत्रसाल ने की थी। जहांगीर महल धार में है।
अष्टशती अष्टम
पनगुड़ी अभिलेख सीहोर में है। पुष्यमित्र का पुत्र अग्निपुत्र अग्निमित्र विदिशा का शासक था। शुंग वंश के शासकों ने विदिशा को राजधानी बनाया। मिनांडर के सिक्के बालाघाट से मिले। मध्य प्रदेश अनुसूचित जाति आयोग उन्नीस सौ पंचानवे में बना। मध्य प्रदेश राज्य अल्पसंख्यक आयोग उन्नीस सौ छियानवे में बना। मध्य प्रदेश राज्य अल्पसंख्यक आयोग का मुख्यालय कहाँ है? भोपाल में। बैगा जनजाति की युवा गृह को घोटल प्रथा कहते हैं। भगोरिया हाट का आयोजन झाबुआ में है। राजा रोहित महल रायसेन में है। सागर को भारत का हृदय कहा जाता है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस प्रशिक्षण अकादमी सागर में है। नापतोल प्रशिक्षण संस्थान सागर में है। स्टेनलेस स्टील परिसर सागर में है। मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल सागर में है। धमोनी उर्स सागर में है। स्वान परियोजना 2004 में सागर से आरंभ हुई। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाल श्रमिक दमोह जिले के हैं। मध्य प्रदेश की पीतल नगरी दमोह को कहा जाता है। जबलपुर में ग्रामीण विकास संस्थान है। शीश महल ओरछा में है। हवा महल चंदेरी में है। इत्रदार महल रायसेन में है। राजमहल ओरछा में है। नौखंडा महल चंदेरी में है। राजमंदिर महल ओरछा में है। बादल महल रायसेन में है। सतखंडा महल दातीथिया में है और सतखंडा महल में सात मंजिलें भी हैं। मोती महल ग्वालियर में है और कोशक महल चंदेरी में है। सो ये आज तक के इकतीस जनवरी का लास्ट तक के ये हमारे हलवा प्रश्न थे मध्य प्रदेश स्पेशल के। अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ आप दस रुपये में परचेस कर सकते हैं। Okay friends, thank you.